हाय फ्रेंड्स, आप सभी का ojaswi India चैनल पर स्वागत है। हिंदू धर्म में Ramayan सबसे लोकप्रिय और महत्वपूर्ण महाकाव्यों में से एक है। जगत कल्याण के लिए त्रेता युग में भगवान विष्णु, राम और माता लक्ष्मी सीता के रूप में धरती पर अवतरित हुई थी। आज भी Ramayan कालीन ऐसे आठ स्थान हैं जहां राम ने अपने कुछ दिन गुजारे थे और अब देखें वो स्थान किस हाल में है। अयोध्या। भगवान राम का जन्म अयोध्या में हुआ था। Ramayan काल में अयोध्या कौशल्य साम्राज्य की राजधानी थी। राम का जन्म रामकोट अयोध्या के दक्षिण भाग में हुआ था। वर्तमान समय में अयोध्या उत्तर प्रदेश में है, जो आज भी प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों में से एक है। आज भी वहाँ उनके जन्म काल के कई प्रमाण मिलते हैं। यह अब राम जन्मभूमि के विवाद चल रहे हैं। यहाँ हजारों भक्त हर रोज भगवान के दर्शन करने आते हैं। प्रयाग। प्रयाग वह जगह है जहाँ राम, लक्ष्मण और माता सीता ने चौदह साल के वनवास के लिए अपने राज्य जाते हुए पहली बार विश्राम किया था। वर्तमान समय में यह स्थान इलाहाबाद के नाम से जाना जाता है। चित्रकूट। Ramayan के अनुसार भगवान राम ने अपने चौदह साल के वनवास में लगभग ग्यारह साल चित्रकूट में ही बिताए थे। वर्तमान में यह जगह आज मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के बीच स्थित है। जनकपुर। जनकपुर माता सीता का जन्म स्थान है और यहीं पर भगवान राम और माता सीता का विवाह हुआ था। वर्तमान में यह भारत के नेपाल बॉर्डर के करीब 20 किलोमीटर आगे नेपाल के काठमांडू के दक्षिण पूर्व में है। रामेश्वरम। रामेश्वरम वह जगह है जहां से हनुमान जी की सेना ने लंकापति रावण तक पहुंचने के लिए राम सेतु का निर्माण किया गया था। वर्तमान समय में रामेश्वरम दक्षिण भारत तमिलनाडु में है। किष्किंधा। वाल्मीकि Ramayan में किष्किंधा को वानर राज बाली तथा उसके पाश्चात सुग्रीव का राज्य बताया गया है। भगवान रामचंद्र जी ने बाली को मारकर सुग्रीव का अभिषेक लक्ष्मण द्वारा इसी नगरी में करवाया था। वर्तमान में यह जगह कर्नाटक के हम्पी शहर के आसपास के इलाके में माना गया है। यूनेस्को ने इसी जगह को विश्व धरोहर में शामिल किया गया है। दंडिका का अरण्य। यहीं पर भगवान राम ने रावण की बहन शूर्पणखा के प्रेम प्रस्ताव को ठुकराया था और लक्ष्मण ने उसके कान नाक काटे थे। यह घटना ओडिशा, आंध्र प्रदेश और छत्तीसगढ़ के बीच फैले विशाल हरे भरे क्षेत्र में हुई थी। आज भी भगवान राम के निवास के चिन्ह वहां मिलते हैं। तालीमन्नार। श्रीलंका पहुंचकर पहली बार यहाँ भगवान राम ने अपना खेमा प्रस्थापित किया था। तालीमन्नार वही जगह है, एक लंबी लड़ाई के बाद भगवान राम ने रावण को मार दिया और श्रीलंका के सिंहासन पर बैठे रावण के छोटे भाई विभीषण को दे दिया। यहीं पर माता सीता की अग्नि परीक्षा हुई थी। यहीं पर रामेश्वरम से आकर राम सेतु के जुड़ने के चिन्ह भी मिलते हैं। यह स्थान श्रीलंका के मन्नार आइलैंड पर स्थित है।
दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ गई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और हमारे ojaswi India चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, वो बाजू वाली बेल आइकॉन भी दबा देना ताकि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए।